हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 26 करेंगे, जो कि class 7 की है और सब्जेक्ट है गणित। ये वर्कशीट 25 अक्टूबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट प्रायिकता। उफ, मौसम आज इतना गर्म है, शायद आज बारिश होगी या बारिश नहीं होगी, कितनी संभावनाएं हैं, मेरी सहायता करें। देखो क्या कहा जा रहा है कि प्रायिकता का मतलब क्या होता है, संभावना। प्रायिकता को हम क्या कहते हैं, संभावना, कि ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता है। तो ऊपर दिए गए चित्र को देखिए और अवलोकन करें। देखो यहाँ पे कितनी धूप है और यहाँ पे कितनी है बारिश है। हमारे दैनिक जीवन में बहुत सी घटनाएं घट रही हैं। कुछ घटनाएं घटित होना निश्चित है और कुछ का होना असंभव है, और कुछ घटनाएं हो भी सकती हैं और नहीं भी। जो घटनाएं घट घटित हो सकती हैं या नहीं भी हो सकती हैं, उनके घटित होने की संभावना बनी रहती है। आइए इसे समझते हैं नीचे दी गई तालिका से। तो प्रायिकता का मतलब है, देखो कुछ घटनाएं तो ऐसी है जो संभव ही है कि वो होना ही होना है, और कुछ ऐसी है कि जो संभव है कि ये होना ही नहीं है। लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी हैं जो संभवतः हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो आज इसी के बारे में हम समझेंगे। देखो क्या कहा गया है, सूर्य पूर्व से उदय होता है, तो ये क्या है, ये निश्चित है, तो हम इसे लिखेंगे ये क्या है, निश्चित है, ये संभव ही है। चींटी का आकार चूहे से बड़ा होता है, तो ये क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल भी जो घटना है संभव नहीं है। चींटी का आकार हमेशा क्या होता है, चूहे से छोटा ही होता है, तो ये संभव नहीं है। रविवार के बाद शुक्रवार आएगा, तो रविवार के जस्ट बाद शुक्रवार आएगा। देखो ऐसा नहीं है ना कि रविवार के बाद क्या आता है, रविवार के बाद सोमवार आता है, तो ये भी क्या है, संभव नहीं है। अगला मैच भारत जीतेगा, तो अगला जो मैच है देखो अगर भारत के बीच में हो रहा है, भारत और पाकिस्तान के बीच में हो रहा है, तो ये क्या है, संभव हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हो सकता है कि अगला मैच क्या जीते, भारत जीते, हो सकता है, ऐसी बात पॉसिबल है। तो यहाँ पे हमने देखा कुछ बात क्या है, संभव है, जबकि कुछ बात संभव नहीं है, और कुछ क्या है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। ठीक है, अब देखो क्या हो सकता है, है होगा या नहीं होगा, दोनों ही बात हो सकती है, अभी होगा भी और नहीं भी। अब देखो किसी घटना के घटित होने या न होने की संभावना को उस घटना का प्रायिकता कहा जाता है, पॉसिबिलिटीज कहा जा सकता है कि या तो वो बात होगी या नहीं होगी। तो प्रायिकता निकालने का फॉर्मूला क्या है, अनुकूल परिणामों की संख्या और संभावित परिणामों की कुल संख्या। अनुकूल मतलब कि अगर चार मैच है तो दो मैच भारत जीतेगा या नहीं जीतेगा, तो हो सकता है कि दो मैच भारत जीते और टोटल मैच कितने हैं, चार, तो दो बटा चार यहाँ के क्या हो जाएगी, प्रायिकता हो जाएगी। जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो इस फॉर्मूले से करेंगे, जब हमें और भी अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे पहले एक्टिविटी दी गई है जिसे हम समझते हैं। यदि आप एक सिक्का उछालते हैं, अगर आपको एक सिक्का दिया जाता है और आप उसे उछालते हैं, तो देखो क्या कहा जाता है, संभावना क्या होगी, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। तो एक, दोनों में से कोई एक चीज आएगी, तो हमने लिखा एक। और हेड, देखो हमने लिखा अगर या तो हेड आएगा या क्या आएगा, टेल। और संभावनाएं कितनी थी, या तो आपका हेड आ सकता है या आपके पास में टेल आ सकता है। तो या तो हेड आ सकता है या क्या आ सकता है, टेल आ सकता है, दोनों में से एक संभावना है, लेकिन आएगा दोनों में से कंफर्म एक चीज कंफर्म है आएगी। तो अनुकूल परिणाम की संख्या और नीचे लिखेंगे हम कुल परिणाम की संख्या, तो क्या हो जाएगा, अनुकूल परिणाम डिवाइडेड बाय कुल संख्या। तो संयोग क्या बन जाएगा, एक बटा दो। एक बटा दो क्यों बना, एक तो हमारा कंफर्म है कि एक तो आएगा और कितने में से, दोनों में से कोई एक आएगा, तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर एक बटा दो आंसर हो जाएगा। तो संभावित परिणाम क्या हुआ कि हेड आया, ठीक है, ये हमने माना। नेक्स्ट देखते हैं, यदि आप एक पासा फेंकते हैं, तो अगर आप एक पासा फेंकते हैं तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः, इनमें से कोई ना कोई एक तो आएगा ही आएगा ना। माना कि हमने वन आया, तो कितने टोटल कितने थे, टोटल नंबर थे छः, एक दो तीन चार पाँच छः, छः में से कोई एक नंबर तो आएगा ही आएगा, माना हमने कि एक आया, तो प्रायिकता क्या होगी, एक बटा छः। और संभावित परिणाम कितने हो गए, कितने टोटल परिणाम आ सकते थे हमारे, सिक्स टोटल परिणाम आ सकते थे। यदि लाल, हरे और पीले रंग की तीन लाइटें हैं, तीन लाइट दी गई है, तो तीनों में से कोई एक तो जलेगी ना, तो एक तो कंफर्म है कि एक तो जलेगी जलेगी। टोटल लाइट हमारे पास में कितनी है, तीन, तो हमारा संयोग कितना हो जाएगा, एक बटा तीन। और लाइट यहाँ पे कौन सी जली है, हरी लाइट, कोई भी एक लाइट हो सकती है, तो लाइट यहाँ पे कौन सी है, हरी। यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे कौन सा पासा फेंकने पर आया, सिक्स आया पासा फेंकने पर, तो हमारा आंसर कितना होगा, सिक्स। यहाँ पे कौन सी लाइट जली, हरी लाइट, तो हमने दे दिया हरी लाइट। अब देखो जब क्वेश्चंस करेंगे तो अच्छे से क्लियर होगा। किसी निश्चित घटना की प्रायिकता कितनी होती है, एक जो घटना निश्चित होना ही होना है उसकी प्रायिकता कितनी होगी, एक। जो संभव ही नहीं है घटना, जो घटना संभव ही नहीं है उसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, जीरो। और वो घटना जो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, तो उसे हम क्या कहेंगे, उस घटना को एक और जीरो के बीच में रखेंगे, जो संभव भी है और नहीं भी, ठीक है। अब देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए हैं जिन्हें हम सोल्व करते हैं, क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले क्वेश्चन क्या कहा गया है, ध्यान से समझेंगे और सोल्व करेंगे। लिखिए कि क्या घटना संभव है, निश्चित है, असंभव है। ओके, तुम कल बड़े हो जाओगे, तो ये तो कंफर्म है ना कि आज से कल आपकी उम्र बढ़ेगी, तो ये क्या हो जाएगा, निश्चित। इसमें आप क्या लिख देंगे कि ये घटना कैसी है, निश्चित है, ठीक है। ये फर्स्ट क्वेश्चन हुआ। सेकंड क्वेश्चन देखो, एक सिक्का फेंकने पर आपको पट मिलेगा। एक सिक्का जब आप फेंकेंगे तो आपको क्या होगा, पट मिलेगा, लेकिन इसके साथ संभावना है कि आपको चिट भी मिल सकता है ना, हेड और टेल में से कुछ भी मिल सकता है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि ये बात संभव है, भाई पॉसिबल है कि हमें पट मिले, लेकिन ये भी है कि हमें क्या मिल जाएगा, हमें चिट भी मिल सकती है, पट, दोनों में से कुछ भी मिल सकता है, तो ये संभव हो जाएगा। थर्ड देखिए, एक पासा फेंकने पर आपको आठ मिलेगा। देखो एक पासा फेंकने पर हमें आठ मिल ही नहीं सकता, क्योंकि पासे में कितने होते हैं, सिक्स ही तो होते हैं टोटल। अभी हमने देखा पासा ना, जो डाइस होते हैं जिसमें हम गेम खेलते हैं लूडो, तो टोटल कितने होते हैं, सिक्स। तो ये क्या हो जाएगा, असंभव। ये क्या हो जाएगा, असंभव। तो ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन, आप इसी तरह उतारेंगे और इसका आंसर लिखेंगे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड।
देखो क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर सेकंड में, एक पासा एक बार फेंका जाता है तो निम्नलिखित की प्रायिकता बतानी है हमको, प्रायिकता बतानी है कि एक पासा आपने फेंका तो उसकी प्रायिकता क्या होगी। छह से बड़ी संख्याओं के आने की प्रायिकता, देखो टोटल ही छह है तो छह से बड़ी संख्या आ ही नहीं सकती, तो इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी जीरो। जो असंभव चीज़ हो उसकी प्रायिकता कितनी होती है जीरो। एक और छः के बीच में संख्या को प्राप्त करना, कितनी प्रायिकता हो सकती है, एक और छः के बीच में कितने नंबर आएंगे। देखो नंबर कितने हैं, कोई नंबर तो अगर एक और छः के बीच की हमें प्रायिकता देखनी हो तो नंबर कितने हैं यहाँ पर, देखो दो, तीन, चार और पाँच, ये नंबर हैं, ठीक है, दो, तीन, चार, पाँच। एक और छः को के बीच की प्रायिकता, तो नंबर कितने हैं यहाँ पर, ध्यान से देखो नंबर कितने हो जाएंगे यहाँ पर, इनमें से कोई एक नंबर आएगा और ये टोटल नंबर कितने हैं चार, तो नंबर तो कोई एक ही आएगा, टोटल नंबर कितने हो गए चार, तो प्रायिकता कितनी हो जाएगी एक बटा चार। एक और छह के बीच की संख्या को प्राप्त करने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी एक बटा छह हो जाएगी, एक बटा चार हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर एक बटा एक सेकंड, यहाँ पर आंसर हो जाएगा एक बटा छः की। हमें क्या करना है, एक और छः के बीच की संख्या को प्राप्त करना है ना, लेकिन पासा हम एक बार फेंकेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा इसका एक बटा चार, या इसका आंसर आ जाएगा यहाँ पे हम ये भी लिख सकते हैं एक बटा छः, ठीक है, एक और के बीच की प्रायिकता हो जाएगी। अब नेक्स्ट देखो, एक पासे को प्राप्त करना, एक पासे को प्राप्त, एक पासे पर तीन प्राप्त करना, अगर हमें तीन प्राप्त करना है तो तीन कितनी बार आएगा, एक ही बार आएगा। टोटल पासे कितने हैं सिक्स, तो आंसर कितना हो जाएगा एक बटा छः। यहाँ पर आंसर यहाँ पे यहाँ नहीं, यहाँ आंसर कितना हो जाएगा एक बटा छः। ध्यान से समझ के करना है, पासे को जब हम फेंकेंगे तो तीन कितनी बार आ सकता है, एक ही बार, एक बार से को एक बार फेंकेंगे तो तीन की प्रायिकता कितनी होगी एक, और टोटल पासा कितना है यहाँ पर सिक्स टाइम, तो आंसर क्या हो जाएगा एक बटा छः। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे एक बार इसको क्वेश्चन को हम फिर से देखते हैं। देखो क्या कहा गया है यहाँ पे कि एक और छः, तो नंबर कितने हुए दो, तीन, चार और पाँच, तो इसमें देखो कितने नंबर हैं चार है ना, तो चार बटे टोटल पासे कितने हैं छः, चार बटे छः, तो यहाँ पे आंसर कितना होगा दो बटे तीन प्रायिकता। ध्यान से करिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा दो बटे तीन इसकी प्रायिकता हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि हमें नंबर देखने के कितने नंबर है टोटल दो, तीन, चार, पाँच में से एक नंबर आएगा तो चार नंबर हो जाएंगे और प्रायिकता कितनी हो जाएगी सिक्स, तो आंसर कितना हो जाएगा दो बटा तीन। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान से समझ के करिएगा। क्वेश्चन क्या है, एक स्पिनर आपको दिया गया है और इसकी प्रायिकता निकालनी है, तो एक को प्राप्त करने की प्रायिकता देखो एक कितनी बार है दो बार है, एक कितनी बार है दो बार है, और ये टोटल नंबर कितने हैं नाइन, तो एक को प्राप्त करने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी दो बटा नौ। नेक्स्ट देखो संख्या तीन को प्राप्त करना, तो तीन यहाँ पे देखो कितनी बार है तीन बार है, तीन कितनी बार है तीन बार है, तो तीन बटा नौ यहाँ पे क्या हो जाएगी प्रायिकता हो जाएगी, जिसे हम कट करेंगे आंसर क्या आ जाएगा एक बटा तीन। तो ये आंसर है सेकंड का। अब हम देखते हैं थर्ड का आंसर। देखो थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा, पांच को प्राप्त करना, तो पांच कितनी बार है यहाँ पर दो बार है, पांच कितनी बार है दो, और टोटल नंबर कितने हैं नाइन, तो दो बटे नौ यहाँ पे क्या हो जाएगा थर्ड का आंसर। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को जरूर चेक करवाइए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.